इस वीडियो में एक ऐसी बहुत ज्यादा बड़ी गलती के बारे में पता चले जो कि आपके पेट की चर्बी कम होने में बहुत बड़ी रुकावट बनी हुई है और आप इस चीज को लगातार करते रहते हो ये सोचकर कि ऐसा करने से आपके पेट की चर्बी कम हो जाएगी, लेकिन हजार कोशिश के बावजूद भी कोई असर नहीं पड़ता। इसलिए तो ये एक गलती है। और गाइज ये बहुत ही नॉर्मल सी चीज है, दुनिया के हर डाइटिशियन को, न्यूट्रिशनिस्ट को यह बात पता होती है। इसके बिना फैट लॉस हेल्दी तरह से पॉसिबल ही नहीं है। तो चलिए गाइज बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं Fitness Kinetics पर। गाइज लेडीज अक्सर बोलती हैं कि, कि वुमन के लिए भी अपने चैनल पर कोई टिप्स दो। इसका आंसर गाइज ये है कि जो भी मैं टिप्स देता हूं उन्हें दोनों ही जेंडर फॉलो कर सकते हैं, ये दोनों के लिए ही है। और अगर कोई ऐसी टिप है जो सिर्फ मेल से रिलेटेड है उसे मैं पहले ही बता दूंगा। Okay guys, back to the topic. देखिए गाइज, हमारी बॉडी दुनिया की सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट और कॉम्प्लेक्स मशीन है। इसके जैसी मशीन ना कभी किसी इंसान ने बनाई है और ना ही कभी कोई इंसान बना सकता है। हमारी बॉडी को सब कुछ पता है कि उसको किस वक्त क्या चाहिए और क्या नहीं। एग्जाम्पल के तौर पर जब आपकी बॉडी में पानी की कमी होने लगती है तो प्यास के जरिए बॉडी आपको बता देती है कि उसको पानी की जरूरत है। जब फ्यूल की जरूरत होने लग जाती है तो भूख के जरिए बॉडी आपको बता देती है कि उसको फ्यूल चाहिए। इतना ही नहीं बल्कि बॉडी ऐसे बहुत से काम खुद ब खुद करती रहती है जो बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और आपको भनक तक नहीं होती। जैसे कि सिट्रेलिन अगर आप ज्यादा क्वांटिटी में ले रहे हैं तो बॉडी उसको आर्जिनिन में कन्वर्ट कर देती है। और चर्बी कम करने का ताल्लुक भी ऐसे ही इंटेलिजेंट कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म से है। आप अपनी बॉडी को इतना ज्यादा आसान मत समझिएगा इस बॉडी का मैकेनिज्म दुनिया के सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है। अब बताता हूं वो बहुत बड़ी गलती जो चर्बी कम नहीं होने देती। यह बात सुनकर ही वीडियो छोड़ दोगे तो कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि इसका रीजन जानकर समझकर अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करोगे तो पेट की चर्बी जरूर कम हो जाएगी। यह गलती है अपनी डाइट से किसी भी तरह का फैट पूरी तरह से एलिमिनेट कर देना। ध्यान से सुनिएगा गाइस, बहुत ज्यादा जरूरी बात है। देखिए गाइस, फैट या ऑयल ये बहुत ही ज्यादा जरूरी न्यूट्रिएंट है जो बॉडी को चलाने में बहुत ज्यादा काम आता है। ज्यादातर विटामिन और मिनरल फैट के बिना बॉडी में काम करते ही नहीं है, क्योंकि ये फैट में सोल्यूबल होते हैं और दिल, किडनी, लिवर, ब्रेन एटसेट्रा जैसे जरूरी ऑर्गन्स को चलाने के लिए भी फैट चाहिए होता है। इसलिए आपकी बॉडी ऑयल को रोक के रखना चाहती है। अब अगर आप अपनी डाइट से फैट पूरी तरह से कट कर दोगे या एलिमिनेट कर दोगे तो बॉडी सबसे पहले तो उस फैट को कंजर्व करना चाहेगी जो उसके पास ऑलरेडी मौजूद है, उसको बॉडी ऐसे ही जाने नहीं देगी। एक एग्जाम्पल देता हूं, मान लीजिए आपके घर में पानी की सप्लाई बंद हो जाती है और आपके पास सिर्फ एक टैंकर ही पानी बच जाता है, तो क्या आप उस पानी को पूरी तरह से बहा देना चाहोगे या उसे कंजर्व करना चाहोगे सो that जरूरत के हिसाब से ही पानी इस्तेमाल हो। और अगर पानी की सप्लाई ठीक ठाक आ रही है तो काफी ऑब्वियस सी बात है, आप टैंकर की सफाई भी करोगे, छत की भी सफाई करोगे और बाकी जरूरी काम करोगे। सेम यही काम बॉडी भी करती है। आप फैट या ऑयल एकदम ही लेना बंद कर दोगे तो बॉडी स्टोर्ड फैट को कंजर्व करके रख लेती है, जिससे कि आपकी बॉडी की चर्बी कम नहीं होती बल्कि और बढ़ जाती है, जिसके दीगर फैक्टर्स हैं। इसलिए आप अपनी डाइट में एकदम ही फैट को एलिमिनेट ना करें, बल्कि जितना फैट नॉर्मली लेते हैं उसे थोड़ा सा कम कर दें, उसका हाफ कर दें बस। वैसे ये quantity person to person depend करती है कितना फैट लेना है कितना नहीं लेना। देखिए गाइस, वजन कम करना कोई बहुत ज्यादा मुश्किल सी rocket science नहीं है, बल्कि बहुत आसान है। एक ऐसा तरीका भी है जिससे दो दिन के अंदर ही पांच किलो तक वजन कम हो जाता है। ये तरीका जानना है तो लेफ्ट वाली वीडियो देख लो, और फैट लॉस की बहुत ज्यादा जरूरी टिप्स आपको राइट वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी।